Tajinder Bagga जी पर Punjab पुलिस ने एक केस फाइल किया। क्यों? क्योंकि उन्होंने Punjab का माहौल बिगाड़ने की कोशिश करी। उन्होंने Punjab में सांप्रदायिक हिंसा भड़काने की कोशिश करी और इस वजह से Punjab की पुलिस ने उन पर एक केस दर्ज किया। जो कानून की प्रक्रिया है, उस कानून की प्रक्रिया के तहत Tajinder Bagga जी को पांच बार समन भेजा गया कि वो इन्वेस्टिगेशन में शामिल हो, लेकिन Tajinder Bagga जी इन्वेस्टिगेशन में शामिल नहीं हुए। क्योंकि वो इन्वेस्टिगेशन में शामिल नहीं हुए, Punjab पुलिस ने लीगल प्रोसेस फॉलो करते हुए Tajinder Bagga जी के नाम पर एक अरेस्ट वारंट इशू किया और वो Tajinder Bagga जी को अरेस्ट करने के लिए दिल्ली आए। पूरे लीगल प्रोसेस के अनुसार Punjab पुलिस ने दिल्ली पुलिस को सूचित किया, लेकिन दिल्ली पुलिस ने क्या किया? दिल्ली पुलिस तो भारतीय जनता पार्टी के अंडर आती है, वही भारतीय जनता पार्टी जो गुंडों को सम्मानित करती है, वही भारतीय जनता पार्टी जो हिंसकों को माला पहनाती है, वही भारतीय जनता पार्टी जो दंगाइयों को टिकट देती है। तो दिल्ली पुलिस का पूरा इस्तेमाल करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने Tajinder Bagga जी की गुंडागर्दी, Tajinder Bagga की दंगई, Tajinder Bagga की दंगा भड़काने का जो पूरा प्रयास था, उससे बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने कोई कसर नहीं छोड़ी। जब Punjab पुलिस दिल्ली पुलिस को इन्फॉर्म करने के लिए जनकपुरी थाने गई तो उनको गैर कानूनी रूप से बंधक बना लिया गया। Punjab पुलिस पूरा प्रोसेस फॉलो करके दिल्ली पुलिस को इन्फॉर्म करने जाती है और भारतीय जनता पार्टी की अमित शाह जी की दिल्ली पुलिस एक गुंडे को बचाने के लिए गैर कानूनी तरीके से Punjab पुलिस को बंधक बना लेती है। Tajinder Bagga जी पर Punjab पुलिस ने एक केस फाइल किया। क्यों? क्योंकि उन्होंने Punjab का माहौल बिगाड़ने की कोशिश करी। उन्होंने Punjab में सांप्रदायिक हिंसा भड़काने की कोशिश करी और इस वजह से Punjab की पुलिस ने उन पर एक केस दर्ज किया। जो कानून की प्रक्रिया है, उस कानून की प्रक्रिया के तहत Tajinder Bagga जी को पांच बार समन भेजा गया।